ठीक है, अभी देखेंगे कौन आपका ग्राहक है, देख लेंगे कौन है वो ग्राहक आपका।
क्या सभी ग्राहक एक जैसे हैं? क्या हम सभी को एक जैसा उत्पाद बेच सकते हैं? भोजन जैसे उत्पाद के बारे में सोचें। क्या खाने में हर किसी का स्वाद एक जैसा होता है? क्या हर कोई एक ही नुस्खे का उपयोग करता है? कपड़ों के बारे में क्या? क्या हर कोई एक जैसे कपड़े पहनता है? क्या लोगों को उनके व्यापार के आधार पर कपड़ों की जरूरत होती है? या वे जो पहनना पसंद करते हैं उसमें अलग-अलग स्वाद हैं? ग्राहकों की उनके जीवन और अनुभवों के आधार पर अनूठी प्राथमिकताएं होती हैं। उनकी प्राथमिकताएं कई कारणों से भिन्न हो सकती हैं, जैसे उम्र, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि इत्यादि। जब आप कोई उत्पाद बनाते हैं तो आप इसे किसके लिए बना रहे हैं? आप इसे किसे बेचना चाहेंगे? ग्राहकों के एक समूह के बारे में सोचें। उदाहरण के लिए, वे शहरों में रहने वाली युवा महिलाएं हो सकती हैं। वर्णन करें कि आपके उत्पाद के प्रति उनकी प्राथमिकता में क्या चीज़ उन्हें अद्वितीय बनाती है। वे कैसे अलग हैं? वे आपका उत्पाद खरीदने का निर्णय कैसे लेते हैं? वे जिन विभिन्न चरणों से गुजरते हैं उन्हें लिखिए। वे आपके उत्पाद में क्या चाहते हैं? उत्पाद को डिजाइन करने के लिए अपनी समझ का उपयोग करें। इस बारे में सोचें कि उस ग्राहक समूह से सर्वोत्तम तरीके से कैसे संवाद किया जाए। उस ग्राहक तक उत्पाद को सर्वोत्तम तरीके से कैसे पहुंचाया जाए, इसके बारे में सोचें। उस ग्राहक के लिए उत्पाद का मूल्य कैसे निर्धारित करें, इसके बारे में सोचें। क्या आपके उत्पाद के लिए ग्राहकों के अन्य समूह हैं? प्रक्रिया को दोहराए। एक सफल व्यापार के लिए आपको अपने उत्पाद को डिजाइन करना होगा और उसकी कीमत तय करनी होगी तथा अपने ग्राहक समूह की प्राथमिकताओं के आधार पर उसे संप्रेषित करना होगा और वितरित करना होगा।
ठीक है, तो आप अभी देखा कि सब ग्राहक ऐसा ही नहीं, तो मुझे मालूम होना है कि आपका वो जो ग्राहक कौन है। ठीक है, तो आप सोच सकते हैं पापड़ के लिए हो सकता है जिनको बरस ज़्यादा है, या युवा के लिए हो सकता है। तो ऐसा आप करना है, जो वो मार्केट है ना, सब ग्राहक, उसे आप अलग-अलग समूह में डालना है।
आपका जो उत्पाद के बारे में, जो आप ज़रूरी के बारे में आप बिजनेस चलाते हैं उसके लिए। तो पहला ऐसा कीजिए कि ठीक है, हमारा जो बिजनेस है ना, व्यापार है, इसके लिए क्या वो जो तीन या चार समूह है या ग्राहक है, वो पहला लिखिए। उसके बाद तय कीजिए कि उन जो तीन या चार समूह में कौन सा वाला आपके लिए मुख्य है, उसके लिए आप उत्पाद तैयार करना है, उसके लिए आप दाम सब होगा। ठीक है, सब लोग समझा? आपने बोला ग्राहक है, ग्राहक है, ग्राहक है, लेकिन कोई तरीके, कोई तरह का ग्राहक है ना। तो पहले लिखिए साड़ी के लिए, कपड़ा के लिए, पापड़ के लिए, हाँ कौन है, शायद उनका बरस होगा, शायद कुछ और होगा। तो ऐसा लिखिए कि तीन चार समूह लिखिए, ग्राहक समूह लिखिए, ठीक है। उसके बाद उससे एक समूह चुनना है जो आपके लिए मुख्य है, उसी के लिए पहला आप सब करना है, उत्पाद को डिजाइन करना है, सब करना है। समझा सब? जो ग्राहक आप तक, अभी तक आपने बोला ग्राहक है, ग्राहक है, ग्राहक है, अभी उसे हम अलग-अलग देखना है। कपड़े के लिए मेरे लिए कपड़ा ऐसा होगा, युवा लोग के लिए कुछ और होगा ना। तो जो ग्राहक है उसे आप अलग-अलग लिखिए समूह में। ऐसा एक ग्राहक कैसा भी हो सकता है वो समूह, ऐसा नहीं कि सिर्फ बरस के लिए आपका करना है, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद उसमें से एक चुनना है आपको, नोट्स में लिखिए, बाद में दीवार में जाएगा, ठीक है। लिखिए। आपका क्या है उत्पाद, क्या है बोलिए, उत्पाद क्या है आपका?
जी सर। दूध।
दूध, ठीक है। तो दूध आप बच्चों को हो सकता है, दूध से आप कुछ करने वाले हैं ना, क्या करने वाले हैं?
हाँ। अ, जैसे केक बनाना है, मिठाई बनाना है, पनीर हाँ।
ठीक है, मिठाई लेंगे तो मिठाई आप सोच सकते हैं ऐसा कि दिवाली के लिए मिठाई बनाएंगे या बना सकते हैं, नहीं तो आप सोच सकते हैं शादी के लिए बनाएंगे, नहीं तो आप सोच सकते हैं रोज घर के लिए बना सकते हैं।
अभी रक्षाबंधन के लिए बनाएँगे।
यही भी, ये भी समूह है, हाँ ये भी समूह हो जाता है।
हाँ हाँ।
क्या हम कुछ लोग कहेंगे मैं सिर्फ रक्षाबंधन दिवाली के लिए बनाऊंगा, ऐसा जो होता है, और सप्लाई करूंगा। कुछ लोग नहीं नहीं मैं घर जो घर में रोज़ के लिए मैं बनाऊंगा, तो ऐसा भी आप सोच सकते हैं। मिठाई आप ऐसा भी सोच सकते हैं कि मिठाई में आप शुगर कम करके जो जिनको कुछ बीमारी है वो भी ले सकते हैं, ऐसा भी सोच सकते हैं। जैसा आप सोच रहे हैं ऐसा ग्राहक को समूह में डालिए जो आपके लिए ठीक है। ऐसा नहीं कि जो भी हम करें हम बोले कि ये लोग बरस में ज़्यादा है, युवा है, ऐसा नहीं। जो समूह, वो जो ग्राहक समूह आपके लिए बहुत ठीक है ना, उसी डालना है। हाँ? ऐसा है कि उन लोगों में फ़र्क होगा, वो फ़र्क के मुताबिक वे अगर मुताबिक वे मिठाई खरीदेंगे, ठीक है।
सोचिए, हाँ, विचार कीजिए। आप भी, आपका क्या है? आप बोलिए, आपका क्या है उत्पाद, क्या है?
पापड़ है सर।
पापड़ है तो किसके लिए पापड़ है?
सभी के लिए सर।
सभी के लिए पापड़ है। अरे मैं दक्षिण भारत का हूँ, मुझे अपड़ाम है, मैं मेरा अपड़ाम, अय्यो अपड़ा चाहिए मुझे, अपड़ाम, अय्यो पापड़ नहीं अपड़ाम।
मिल जाएगा ना सर?
देखा, तो दक्षिण भारत में नहीं चलेगा, ऐसा ही बोल रहा हूँ ना। अगर आप बड़ा कंपनी है तो आप सब जगह में चलेगा, मैं ऐसा ही बोल रहा हूँ तमाशा के लिए। लेकिन पापड़ में ऐसा भी हो सकता है कि आप ये प-, प-, पापड़ को बहुत आरोग्य तरीके से कर सकते हैं, कोई भी खा सकते हैं, ठीक है। तो वेट कैलोरीज कम हो सकता है। तो हम आप कह रहे हैं कि जिनका, जिनके लिए ये जो कैलोरीज है ना वो बहुत मुख्य है, वो खरीद सकते हैं। ऐसा भी आप अलग कर सकते हैं पापड़ के लिए। आप तो ठीक बात कह रहे हैं, सब लोग पापड़ लेते हैं, लेकिन आप युवा लोग को देखिए, यहाँ युवा लोग हैं, उनके लिए आप जरा और तरीके कलर कलर में कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। आप सोचिए, आप सोचिए, ठीक है। हाँ, टेस्ट बढ़ा सकते हैं, लेकिन आप निर्णय कीजिए कि क्या समूह, ग्राहक समूह कैसा अलग-अलग करना है और उसमें से आपको क्या सबसे मुख्य है, ठीक है। ठीक है, आप बोलिए, युवा लोग बोलिए, क्या है आपका उत्पाद, क्या है?
कृषि उत्पाद।
हाँ ठीक है, आप क्या, क्या सोच रहे हैं समूह, ग्राहक समूह के बारे में क्या सोच रहे हैं?
जी बोलना।
हाँ बोलिए, मुझे बोलिए, मुझे बोलिए।
ऐसे किसान जिसको अधिक उत्पादन के लिए एक अच्छा बीज या समस्या समाधान करने का।
तो आपका ग्राहक ही किसान है। अच्छा अच्छा, तो आप किसान के लिए सप्लाई करने वाले हैं, ठीक है। देखिए यहाँ किसान ही ग्राहक है, तो हो सकता है आप देख रहे, देख रहे हैं कि जो दो एकड़ का जो है किस, you know, गा-, उनका एक अलग है, जिसके पास बीस एकड़, ऐसा भी आप अलग कर सकते हैं ना, इनकम आय के बारे में, ठीक है, वेरी गुड। आपका क्या है उत्पाद?
हमारा कपड़ा है।
तो बोलिए क्या समूह, ग्राहक समूह है?
हाँ, ग्राहक समूह में हम बच्चे को लिए हैं,
बच्चे, एक मिनट, कपड़े के लिए बच्चे,
बच्चे लिए हैं, महिला और युवती दोनों, पुरुष बुजुर्ग, बुजुर्ग युवा बुजुर्ग सब हैं, लेकिन हम उसमें चयन महिला को किए।
महिला, पुरुष, युवा, हाँ उसमें चुन लिया महिला, ठीक है। कपड़े में ऐसा समूह है, ग्राहक समूह, और उसमें बच्चे और पुरुष, और उनले, उनले, उन्होंने चुन लिया महिला, ठीक है। अभी सबको समझ में आया? लिख सकते हैं ना, नोटबुक में लिख सकते हैं, एवरेडी ग्रुप समझ में आया? समझ में आया एवरेडी? समझ में आया, ठीक है, सब लोग समझ में आया? आप चुन लिया एक समूह, बोलिए, आप बोलिए।
जो हम लोग सरसों का तेल मतलब बिजनेस करेंगे उसके लिए मतलब तेल के
तेल के ऊपर जा रहे हैं।
तेल, तेल से मैं क्या, क्या, कैसा मैं उपयोग करना है तेल को?
मतलब वो खाने में भी उत्पाद होता है उसका और लगाने के लिए।
ठीक है, तेल लगाने के लिए भी और खाने के लिए के भी, ये समूह, ये भी ग्राहक समूह है। तो आप तय करना है कि ये खाने के लिए है या लगाने के लिए, और ऐसा फोकस कर सकते हैं। शायद आप खाने के लिए है तो उसमें कैलोरीज कम हो सकता है, वो आरोग्य के लिए अच्छा है, तो ये भी समूह, ग्राहक समूह है जो तेल लगाते हैं और जो तेल खाने के लिए, ऐसा भी आप ऐसा अलग कर सकते हैं। ठीक है, यूसेज, यूसेज सिचुएशन कहते हैं, जैसे उपयोग करते हैं ना उसमें भी आप ग्रुप कर सकते हैं। ठीक है, सब लोग नोट्स लिख दिया, नोट्स लिख दिया, सब लोग लिख दिया इसके बारे में, चुन लिया एक समूह, ग्राहक समूह चुन लिया सब लोग, क्योंकि ये सब वहां कागज में जाने वाला है डेढ़ बजे के पहले। हाँ ठीक है, ठीक है, देखेंगे अगले, देखेंगे ग्राहक के बारे में।